Good afternoon students, competition community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का भरपूर स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सहायक शिक्षक का जो परीक्षा है उसकी डेट बहुत ज्यादा नजदीक आ चुकी है, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। हमारे English pedagogy का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है टॉप फिफ्टी, उसको हम लोग कवर करेंगे। ये हमारा दो पार्ट में होगा, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन हम इसमें कवर करेंगे। पहले क्वेश्चन की ओर ध्यान दीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, in language the order in which skill are taught is. ठीक है, भाषा में आपके जो स्किल का जो क्रम है वो कैसा है। तो पहला ऑप्शन दिया है आपका लिसनिंग। हाँ, बच्चा पहले क्या करता है, लिसन करना सीखता है। देखिए कैसे, देखिए ये एक छोटा बच्चा है, बच्चे में अभी इतना स्किल डेवलप नहीं हुआ रहता कि बच्चा क्या कर सके, बोल सके। बच्चा जब छोटा होता है तो वो क्या करता है, चारों तरफ की जो चीजें होती है उनको क्या करता है, ऑब्जर्व करता है। जब वो ऑब्जर्व करता है तो निश्चित सी बात है वो उसे गौर से सुनने का क्या करेगा, प्रयास करेगा, लिसन करेगा, लेकिन वो बोल तो नहीं पाएगा। जो बोलने की प्रक्रिया होगी, जो स्पीकिंग की प्रक्रिया होगी, वो क्या होगा, आपका सेकंड स्किल होगा। आपका फर्स्ट स्किल होगा लिसनिंग का, क्योंकि जब बच्चा छोटा होता है तो उसमें बोलने की काबिलियत नहीं आ पाती है। लेकिन हाँ, जब बच्चा थोड़ा बड़ा होता है तो वो क्या करता है, चीजों को बहुत ऑब्जर्व करता है। आप देखते होंगे कि बच्चा क्या करता है, अपना सिर घुमा घुमा कर चारों चीजों को देखता है, ठीक है, वो बोल नहीं पाता। लेकिन जब बच्चा बड़ा होता है थोड़ा, तो वो क्या करता है, टूटे फूटे शब्दों का प्रयोग करता है, एकदम टूटे फूटे तोतली आवाज में माँ प क जो आता है वो बोलने का प्रयास करता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, आपका सेकंड स्पीकिंग होता है। आपका सेकंड जो स्किल है स्पीकिंग है, और फर्स्ट जो स्किल है वो आपका लिसनिंग है। तो हमने देखा आपका जो फर्स्ट स्किल है वो लिसनिंग और सेकंड स्किल आपका स्पीकिंग है। जब बच्चा क्या करता है, लिसनिंग और स्पीकिंग सीख जाता है, तो वो क्या करता है, अगर आप उसे एक छोटा मैगजीन दे या न्यूज़पेपर दे या ड्राइंग वाली कोई चीज दे, तो क्या करता है, उन्हें वो पढ़ना शुरू कर देता है। तो उसका जो थर्ड स्किल होता है, आप ये उदाहरण से देख सकते हैं कि ये छोटा बच्चा है, इसे क्या कर दिया गया, एक किताब दिया गया है जिसमें कुछ एनिमल्स के क्या है, डायग्राम्स बने हुए हैं। तो बच्चा क्या कर रहा है, उन चित्रों को पढ़ने का प्रयास कर रहा है। आपका जो इसका मतलब ये है कि जो आपका तीसरा जो स्किल है वो क्या है, आपका रीडिंग का है। लेकिन जब बच्चा क्या होता है, यही बच्चा जब धीरे धीरे बड़ा होने लगता है तो वो राइटिंग करना सीख जाता है। तो आपका जो पहले नंबर का स्किल है वो आपका लिसनिंग है। पहले नंबर का स्किल आपका लिसनिंग, दूसरे नंबर का स्किल है जो आपका वो स्पीकिंग है, बच्चा बोलने लगता है। तीसरे नंबर में बच्चा रीडिंग करना सीखता है और चौथा और लास्ट स्किल आपका राइटिंग का होता है। किसके अनुसार? आपके ये भाषा में कौशलों को पढ़ाने का एक क्या है, ये तरीका है। तरीका है मतलब क्या है? तरीका का है मतलब क्रम। यहाँ पर क्या किया है, भाषा में कौशलों को सीखने का या पढ़ाने का क्रम है। यहाँ पर क्या पूछा है आपका, ऑर्डर पूछा है, क्रम पूछा है। तो हमने देखा कि जब बच्चा क्या होता है, छोटा होता है, तो वो क्या करता है, सबसे पहले वो सुनता है। फिर क्या होता है, जब वो थोड़ा सा बड़ा होता है तो वो बोलना सीखता है, हल्का हल्का टूटी फूटी, भले ही टूटे फूटे आवाज में सीखता है पर वो बोलता है, ठीक है। आप लोग बैबलिंग वगैरह आगे चल के जब आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको चीजें और ज्यादा क्लियर होंगी। फिर बच्चा क्या करता है, चित्रों को पढ़ना सीखता है, फिर धीरे धीरे और ज्यादा वो पढ़ता है। फिर जब बच्चा और बड़ा हो जाता है तो राइटिंग करना सीखता है। वो एक गोदा गादी वाली स्टेप होती है ना, वो रीडिंग के बाद वाली स्टेप है। पहले बच्चा डायग्राम्स को पढ़ता है, उन्हें ऑब्जर्व करता है। यहाँ पर सेकंड ऑप्शन है आपका राइटिंग नहीं, राइटिंग आपका क्या है, फोर्थ नंबर का स्किल था। रीडिंग आपका तीसरे नंबर का स्किल था, स्पीकिंग सेकंड और आपका लिसनिंग फर्स्ट। तो आपका ये जो ऑप्शन है ये गलत है। सी ऑप्शन देखिए, स्पीकिंग आपका सेकंड नंबर का स्किल है, लिसनिंग फर्स्ट नंबर का, तो ये भी गलत है। आप अगर ना फर्स्ट ऑप्शन भी देखते हैं, अगर आप फर्स्ट ऑप्शन भी देखते हैं ना इधर से, अगर आप ए से शुरू करें तो यहाँ पर लिसनिंग दिया है, ठीक है, तो आप इसको आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन देखिए बी तुरंत गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें फर्स्ट नंबर में ही राइटिंग दे दिया है, जो आपका फोर्थ नंबर का स्किल है। यहाँ पर सी में आपका स्पीकिंग दे दिया है, ये आपका सेकंड नंबर का स्किल है, ठीक है। बच्चा पहले सुनना सीखता है, लिसनिंग करना सीखता है, फिर क्या करता है, स्पीकिंग करना सीखता है। तो ये भी क्या है आपका गलत हो गया, राइटिंग यहाँ पर दिया तो आप देख के ही क्या कर सकते हैं, गलत कर सकते हैं। ये होगा आपसे क्या होगा, आप टाइम को क्या करेंगे, मैनेज कर पाएंगे। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। सेकंड क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, originator of playway method is. Origin करता कौन है आपके, ये ये व्यक्ति आपके कॉल्डवेल कुक है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, ये क्वेश्चन आ सकता है प्लेवे मेथड के जो ओरिजिन जिन्होंने खोज किया है, तो ये कौन है आपके, कॉल्डवेल कुक है, ठीक है। ये कॉल्डवेल कुक जी का डायग्राम है, इमेज है, इमेज कह सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये कॉल्डवेल कुक है, इन्होंने ही क्या किया है, प्लेवे मेथड को दिया हुआ है। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है प्लेवे मेथड, अर्थात इसमें बच्चा खेल के माध्यम से क्या करता है, अंक गणित हो या अक्षर हो या आपका टेबल हो, या स्पेलिंग हो या वर्ड्स हो, कुछ भी अगर बच्चा लर्निंग कर रहा है तो वो किसके माध्यम से कर रहा है? आपके प्ले के माध्यम से, खेल के माध्यम से। तो जब बच्चा सीखने के लिए प्लेवे मेथड का प्रयोग करेगा या खेल विधि का प्रयोग करेगा तो वहां पर क्या आएगा आपका, वहां पर आपका कोल्डवॉल जी का नाम आएगा। इन्हें याद रखिएगा, यहां से क्वेश्चन बन सकता है, इंपॉर्टेंट है। तो सिंपल सा प्लेवे नाम से स्पष्ट हो रहा है कि जहां पर बच्चा क्या कर रहा है, चीजों को खेल के माध्यम से सीख रहा है। आप लोग देखते होंगे कि जब आप ट्रेनिंग कर रहे थे तो ट्रेनिंग के दौरान क्या किया जाता है, हम लोग को खेल विधि से बच्चों को सिखाने के लिए बोला जाता है। उसमें आप लोग क्या करते हैं, खेल के माध्यम से बच्चों को आ, सिखाने का प्रयास करते हैं, चाहे वो गीत हो, पोयम हो, बच्चा खेल खेल में कब सीख जाता है बच्चे को खुद पता नहीं चलता। तो ये जो मेथड होता है वो बेस्ट मेथड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका fourth number, the audio lingual method is also known as army method. अच्छा, यहां से एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि ऑडियो लिंगुअल मेथड को और किस नाम से जाना जाता है, तो याद रखिएगा ऑडियो लिंगुअल मेथड को आर्मी मेथड के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, क्या कहता है ये मेथड? ये method is said to result in rapid acquisition of, ठीक है, ऑडियो लिंगुअल मेथड, ऑडियो नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि यहाँ पर क्या होगा, आपका साउंड होगा। तो साउंड होगा तो आप क्या करेंगे, चीजों को लिसन करेंगे, सुनेंगे। तो ऑप्शन में देखिएगा audio lingual method also known as army method. देखिए आर्मी मेथड में क्या होता है ना कि आप चीजों को बोलते हैं और सुनते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी। रीडिंग में तो आप साइलेंटली पढ़ाई करते हैं, ठीक है, तो ये भी सही होता है अगर आप बोल कर पढ़ते, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ बात नहीं किया है क्योंकि यहाँ पर स्पीकिंग दिया है जो क्या है आपका एक मेथड है, और लिसनिंग भी दिया है, तो यहाँ पर बेस्ट आंसर क्या होगा आपका, आंसर नंबर सी। याद रखिएगा ऑडियो लिंगुअल मेथड, जिसे हम आर्मी मेथड के नाम से भी जानते हैं, और आर्मी मेथड में क्या होता है, बोला जाता है और सुना जाता है। इसे आर्मी मेथड क्यों कहते हैं? इसे आर्मी मेथड इसलिए कहते हैं, इसमें क्या किया जाता है, फॉरेन लैंग्वेज को सिखाया जाता है, क्योंकि हमारा जो फॉरेन लैंग्वेज है, सेकंड लैंग्वेज है, उसे हम क्या करते हैं, हम पढ़ कर रट कर तो नहीं सीख सकते हैं। तो क्या है, ये एक इजी वे है जो आपका आर्मी मेथड या ऑडियो लिंगुअल मेथड है ना, इसमें हम क्या करते हैं, जितना ज्यादा स्पीकिंग करेंगे, जितना ज्यादा लिसनिंग करेंगे, हम क्या करेंगे, लैंग्वेज को सीखेंगे। तो ये क्या होता है ना, आपके बिहेवियर जो होता है ना, या कह सकते हैं आपका जो व्यवहारवादी सिद्धांत होता है ना, उस पर निर्भर होता है। व्यवहारवादी सिद्धांत में हम क्या करते हैं, चीजों को रटते ही नहीं है, जो लाइव होती है, जो जीवित चीजें होती है, हम उनसे सीखते हैं, मतलब अपने इन्वायरमेंट से सीखते हैं, आसपास से सीखते हैं। तो इसके लिए जो ऑडियो लिंगुअल मेथड है, जिसे हम आर्मी मेथड के नाम से भी जानते हैं, तो उसमें क्या होता है आपका मेनली स्पीकिंग होता है, लिसनिंग होता है। क्यों? क्योंकि ये नेचुरल होता है। अगर किसी व्यक्ति को क्या करना है, लैंग्वेज को एक्वायर करना है। अगर उसे एक्वायर करना है तो वो सबसे बेस्ट मेथड है आपका आर्मी मेथड, ठीक है। लेकिन अगर उस बच्चे को क्या करना है, लर्निंग करना है, फिर तो बहुत सारे मेथड है सीखने के लिए। लेकिन अगर वो बच्चा क्या करेगा, उसे एक्वायर करेगा, अर्जित करेगा, तो वो नेचुरल वे पे क्या करेगा, चीजों को सीखेगा। तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर होगा आंसर नंबर सी। हमारा आंसर सी होगा, speaking and listening skill. Fourth question fourth question हो गया। फिफ्थ क्वेश्चन देखेंगे। अच्छा, ये एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, ठीक है। ये आर्मी मेथड का बेस्ट एग्जाम्पल है। इसमें ये दोनों स्टूडेंट्स हैं, इसमें एक बोल रहा है और एक सीख रहा है। ये दोनों क्या कर रहे हैं, फॉरेन लैंग्वेज का प्रयोग कर रहे हैं आपस में ही। अगर ना आपको अपना जो घर का जो भाषा है, अगर आप सेकंड लैंग्वेज सीखना चाहते हैं ना, तो अगर आप अपने फ्रेंड सर्कल में रहते हैं, ठीक है, सिर्फ आप सुन रहे हैं और बोल रहे हैं, तो ऑटोमेटिक आप कब सीख जाएंगे आपको खुद नहीं पता चलेगा। तो ये क्या होता है, आपका एक्विजिशन का एक पार्ट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। फिफ्थ क्वेश्चन है आपका, in the multilingual classroom learners can interact. पहला ऑप्शन है in the medium of interaction followed by the school, नहीं इतना जरूरी तो नहीं है, ठीक है। In their own language and can be a mix of words from more than one language. देखिए मल्टीलिंगुअल लैंग्वेज में क्या होता है, जहां पर आपकी खुद की तो भाषा है, आपकी मातृभाषा या आपका मदर टंग, इसके अलावा आप क्या कर रहे हैं, आप कोई सेकंड लैंग्वेज यूज कर रहे हैं, कोई सा भी सेकंड लैंग्वेज। अगर आप मान लीजिए आपको हिंदी आ रही है, ठीक है, अगर आपको हिंदी आ रही है, हिंदी के बाद आप क्या कर रहे हैं, थोड़ा बहुत टूटा फूटा इंग्लिश वर्ड का यूज कर रहे हैं, तो क्या होगा आपका यहाँ पास, यहाँ पास आपका मल्टीलिंगुअल लैंग्वेज हो जाएगा। जहां पर एक लैंग्वेज से ज्यादा प्रयोग हो रहा है वहां पर आपका क्या होगा, मल्टीलिंगुअल। कहने का मतलब ये है कि जहां पर हम कि एक या एक से एक नहीं, एक से अधिक लैंग्वेज का प्रयोग कर रहे हैं, वहां पर आपका क्या होगा, मल्टीलिंगुअल लैंग्वेज होगा। यहाँ पर दिया है ऑप्शन आपका इन their own language, ठीक है, आपका जो ऑन लैंग्वेज होगा, और can be a mix of words, कौन से वर्ड्स होंगे आपका, आ, कोई भी लैंग्वेज का वर्ड होगा, ठीक है। तो ये आंसर आपका सेकंड अच्छा लग रहा है, लेकिन हम थर्ड और फोर्थ भी देखेंगे। ओनली, एक ये निगेटिव वर्ड दे दिया है, only in the language prescribed in the language three language formula.
ओनली बोल दिया है इसलिए थोड़ा आंसर गलत हो गया है, नहीं तो ये भी ठीक जाता। In the language with which the teacher is familiar, नहीं, यहाँ पर मल्टीलिंगुअल की बात हो रही है, मतलब अगर आप एक से अधिक भाषा का प्रयोग कर रहे हैं तो वहां पर आपका क्या होगा, मल्टीलिंगुअल क्लास क्लासरूम होगा, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा, आपका सेकंड होगा। यहाँ पर बच्चे हैं जो अपने आ, जो मदर टंग है उसके अलावा भी क्या कर रहे हैं, सेकंड लैंग्वेज थोड़ा थोड़ा प्रयोग कर पा रहे हैं। आप नोटिस करते होंगे कि जब आप बातचीत करते हैं, आपका जो घरेलू भाषा होता है तो आप लोग क्या करते हैं, कुछ कुछ वर्ड्स मिक्स कर देते हैं, तो वहां पर क्या हो जाता है, आपका मल्टीलिंगुअल हो जाता है। सिक्स क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, which of the following activities is promoting multilingualism, ठीक है। ऑप्शन ए है children interesting in their own language, ठीक है, यहाँ पर इंटरेस्टिंग की बात कर रहा है, यहाँ पर लैंग्वेज की बात नहीं कर रहा है। Children relating the story with their previous experience, यहाँ पर भी लैंग्वेज की बात नहीं हो रही है। जहां पर मल्टीलिंगुअलिज्म की बात है वहां पर क्या होता है, बहुभाषा की बात कर रहे हैं, ठीक है, बहुभाषिता की बात कर रहा है, लेकिन यहाँ पर हमें दोनों ऑप्शन में बहुभाषिता देखने को नहीं मिल रहा है। Children quickly learn think in their mother tongue, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन है first language supports learning of second language, हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर वो क्या कर रहा है, फर्स्ट लैंग्वेज के सपोर्ट से ही क्या कर रहा है, सेकेंड लैंग्वेज को लर्न कर रहा है, मतलब सीख रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बहुभाषितावाद में मैंने आपको बताया था कि जहां पर एक से अधिक भाषा का प्रयोग हो रहा हो वहां पर आपका क्या होगा, बहुभाषिता, मल्टीलिंगुअलिज्म होगा, ठीक है। यहाँ बच्चे हैं जो जितना ज्यादा क्या होते हैं, फ्रेंड सर्कल होता है हमारा, ये स्कूल के कुछ बच्चे हैं जो आपस में क्या कर रहे हैं, साथ में रह रहे हैं, एक दूसरे के साथ क्या रहे हैं, लैंग्वेज ट्रांसफर कर रहे हैं। किस तरह का लैंग्वेज, वो अपने घरों में जिस तरह का लैंग्वेज यूज करते हैं। तो यहाँ पर क्या हो रही है, हमें बहुभाषितावाद देखने को मिल रही है, ठीक है, मल्टी लैंग्वेजेस यूज हो रहे हैं यहाँ पे। देखिए सेवेंथ क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, टॉप डाउन मॉडल इंक्लूड्स, आपके टॉप डाउन मॉडल में क्या क्या इंक्लूड्स होता है, तो यूज ऑफ प्रायर नॉलेज, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आपका ये प्रीवियस नॉलेज की बात कर रहा है, आपका जो पूर्व का ज्ञान होगा तो क्या वो टॉप डाउन मॉडल में होगा, बिल्कुल होगा। तो ये ऑप्शन आपका क्या है, सही है, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन आपका दिया हुआ है making semantic and syntactic cues, ठीक है। यहाँ पर सिमेंटिक का मतलब क्या है, यहाँ पर सीमेंटिंग का मतलब है शब्द से, ठीक है। तो आपके जो शब्द के क्यूज का मतलब क्या है आपका, यहाँ पर साइन से है, संकेत। तो शब्द का संकेत और साइंटैक्टिक का मतलब क्या है, साइंटैक्टिक का मतलब है आपका वाक्य, वाक्य संकेत। तो दोनों में आपके टॉप डाउन अप्रोच में होते हैं, तो ये ऑप्शन भी बिल्कुल सही है, ठीक है। Moving to more specific information, बिल्कुल स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन होता है, तो आपके टॉप डाउन में तीनों आंसर सही है, इसलिए हमारा ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए आगे की क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है लैंग्वेज एक्विजिशन मींस। मैंने आपको बताया था कि लैंग्वेज जो एक्विजिशन होता है उसमें क्या करते हैं आप, चीजों को चीजों को इन the sense अपने लैंग्वेज को लैंग्वेज को आप क्या करते हैं, नेचुरल वे पे ऑब्जर्व करते हैं या क्या करते हैं, एक्वायर करते हैं। किसमें, आपके लैंग्वेज एक्विजिशन में। तो इधर ध्यान दीजिएगा ऑप्शन में, learning a language naturally without much practice, best example है, बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका learning a language with much practice, बिल्कुल नहीं, हमारा जो लैंग्वेज है वो बिना प्रैक्टिस के होता है, कब, जब वहां पर लैंग्वेज एक्विजिशन की बात की जाए। लेकिन हाँ, अगर यहाँ पर क्या होता आपका लैंग्वेज लर्निंग होता तो ये ऑप्शन सही होता, लेकिन यहाँ पर एक्विजिशन की बात हो रही है, मतलब जो बच्चा होगा वो अपनी भाषा को क्या करेगा, इजी वे पे सीखेगा, बिना किसी प्रैक्टिस के सीखेगा, नेचुरल वे पे सीखेगा। थर्ड ऑप्शन है आपका learning a language in school. यहाँ पर बार बार लर्निंग सीखने की बात कर रहे हैं, तो सीखना तो नहीं, यहाँ पर हम एक्विजिशन देख रहे हैं, ठीक है। Learning a language at home, फिर से लर्निंग की बात कर रहा है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन देखिए, यहाँ पे आपका ऑप्शन होगा फर्स्ट ऑप्शन ही हो जाएगा, क्योंकि इसमें क्या कर रहा है, लर्निंग अ लैंग्वेज नेचुरली। अगर वो नेचुरल वे पे सीख रहा है तो बच्चा क्या होगा, लैंग्वेज को एक्वायर कर रहा है विदाउट मच प्रैक्टिस, बिना प्रैक्टिस के। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा आठवां का, आंसर नंबर ए। बाकी ये सब गलत है। ये गलत क्यों है, क्योंकि ये लर्निंग की बात कर रहे हैं और हमसे पूछा गया गया है हमसे पूछा गया है एक्विजिशन के बारे में। देखिए इंग्लिश pedagogy भी ना बहुत ईजी है, अगर आप ना मेन वर्ड्स को समझे कि एक्विजिशन क्या होता है, लर्निंग क्या होता है, टॉप डाउन अप्रोच क्या होता है, बॉटम अप अप्रोच क्या होता है, और कुछ कुछ आप जो वर्ड्स है ना उनका अर्थ समझेंगे ना तो आपको चीजें क्या होंगी, क्लियर होंगी। क्योंकि pedagogy ऐसा सब्जेक्ट है ना कि आप इसमें चीजें रट नहीं सकते, आप इसमें समझ कर ही चीजों को क्या कर सकते हैं, जान सकते हैं।
हाँ, ये एक इमेज देखिएगा, इसमें बच्चा क्या कर रहा है, बिना किसी प्रैक्टिस के माँ के साथ क्या कर रहा है, नेचुरल वे पे लैंग्वेज को सीख रहा है। अगर बच्चा, आप देखते होंगे कि जब बच्चा ना अपने स्कूल जाता है, स्कूल जाने से पहले वो क्या करता है, घर में एक लैंग्वेज सीखता है। सीखता है मतलब बिना प्रैक्टिस के क्या करता है, अर्जित करता है। तो जब भी बच्चा ना स्कूल जाता है तो अपनी भाषा के साथ वो क्या करता है, स्कूल में प्रवेश करता है, जिसे वो क्या कहता है, अपनी मातृभाषा या मदर टंग। तो यहाँ पर बच्चा क्या कर रहा है, नेचुरल वे पे भाषा को क्या कर रहा है, अर्जित कर रहा है। अर्जित करना मतलब एक्वायर करना, और एक्वायर मीन्स एक्विजिशन की बात हो रही है। जहां पर एक्वायर है मतलब बच्चा क्या कर रहा है, भाषा को अर्जित कर रहा है, ग्रहण कर रहा है। और जहां पर भाषा को ग्रहण किया जाएगा वहां पर आपका एक्विजिशन होगा, और जहां पर बच्चा लैंग्वेज को क्या करेगा, सीखेगा, वहां पर आपका लर्निंग होगा। लर्निंग कौन से लैंग्वेज में होता है आपका, सेकेंड लैंग्वेज या फॉरेन लैंग्वेज में। फर्स्ट लैंग्वेज हमेशा आपका एक्विजिशन ही होगा, इस चीज को ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन आपको घुमाकर दे सकता है। अगर आपको बेसिक चीजें क्लियर होंगी तो आप कैसे भी क्वेश्चन घुमाएगा आप बना लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है अ लैंग्वेज is, language है। देखिए सिंपल सा याद रखिएगा कि जो हमारा लैंग्वेज होता है ना, वो क्या होता है, एक सेट होता है स्पेसिफिक रूल्स और क्या करता है, स्पीच को जनरेट करता है। हमारी जो भाषा होते हैं ना, उसमें कुछ नियम होते हैं जिन्हें हम ध्यान में रखते हैं, और नेचुरल वे पे भी और कभी-कभी आर्टिफिशियल रूप में भी हम क्या करते हैं, भाषा का प्रयोग करते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें रूल्स क्या होता है, स्पेसिफिक होता है, सेट में होता है, और इसी से हम क्या करते हैं, अपने स्पीच को जनरेट करते हैं। क्योंकि भाषा क्या है, लैंग्वेज क्या है, एक ऐसा मीडियम है जिसमें हम क्या कर रहे हैं, अपनी फीलिंग्स को, अपने थॉट्स को क्या कर रहे हैं, सामने वाले से एक्सप्रेस कर रहे हैं, उन्हें हम बता रहे हैं। किसके माध्यम से? कभी कभी स्पीकिंग के माध्यम से, रीडिंग के माध्यम से, राइटिंग के माध्यम से और लिसनिंग के माध्यम से। साथ ही हम क्या करते हैं, संकेतों के माध्यम से भी भाषा को क्या करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं। तो जो हमारा लैंग्वेज होता है उसमें क्या होते हैं, a set of specific rules होता है, और उसी से क्या होता है, आपका जो स्पीच होता है, जो आप बोलते हैं वो क्या होता है, जनरेट होता है। तो ऑप्शन नंबर बी, बाकी कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है। जहां पर स्पेसिफिक रूल की बात कर दे, जनरेटिंग स्पीच की बात कर दे, आप क्वेश्चन अगर आएगा ना तो आप सीधा इस पे जाइएगा। The best time to learn a second language is in. देखिए जो एक एज होता है जिसमें बच्चा क्या करता है, चीजों को बहुत जल्दी जल्दी क्या करता है, एक्वायर करता है, इवन लर्न भी करता है, मतलब सीखता भी है। वो जो होती है ना आपकी पूर्व बाल्यावस्था, आप उसको देखते होंगे कि सीखने की सबसे क्या होती है, उत्तम अवस्था मानी जाती है। अगर आप सी डी पी में पढ़े होंगे चाइल्ड डेवलपमेंट pedagogy में आप क्या करते हैं, चीजों को देखते हैं, उसमें एज बटा होता है। आप जीन पियाजे के अनुसार आपने देखा होगा, ठीक है। इसमें बच्चा क्या हो, जीरो से दो वर्ष में अपने किस अवस्था में होता है, ये शैशवावस्था में होता है। जीरो से जो पहले का एज होता है उसमें बच्चा क्या होता है, माता के गर्भ में होता है। तो यहाँ पर बच्चा क्या करता है, अनुकरण करता है, मतलब चीजों को क्या कर रहा है, नकल कर रहा है। लेकिन जब बच्चा क्या होता है, अपने पूर्व बाल्यावस्था में आता है, अर्ली चाइल्डहुड में आता है, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, बच्चा सेकेंड लैंग्वेज, इवन सेकेंड हो या फर्स्ट हो, उसमें ना भाषा सीखने की जो प्रवृत्ति होती है वो बहुत अच्छी होती है। आपका जो पूर्व बाल्यावस्था है वो तीन से छह वर्ष का होता है। तो इसमें बच्चा क्या करता है, चीजों को या लैंग्वेज को बहुत जल्दी सीखता है। तो पूछ रहा है यहाँ पर the best time to learn a second language. तो सेकेंड लैंग्वेज को सीखने का सबसे बेस्ट टाइम क्या होता है, कॉलेज। बच्चा तो तब तक बहुत सारी चीज़ों को सीख लिया रहता है, तो कॉलेज आंख बंद करके गलत कर दे। सीनियर सेकेंडरी स्कूल नहीं, तब भी बच्चा बहुत ज़्यादा सीख जाता है। जूनियर स्कूल, यहाँ पर स्कूल की बात ही नहीं की गई है। कुछ ऑप्शन ऐसे हैं ना कि आप देख के ही तुरंत कट कर सकते हैं। बच्चा क्या हमारे पास अर्ली चाइल्डहुड, तो इसका आंसर क्या होगा आपका, अर्ली चाइल्डहुड, ठीक है। ये बच्चे क्या है, अर्ली चाइल्डहुड के हैं। ये बच्चे जल्दी से क्या कर रहे हैं, भाषा को एक्वायर कर रहे हैं और लर्न भी कर पा रहे हैं। वर्बल कम्युनिकेशन मीन्स क्या होता है, वर्बल कम्युनिकेशन का मतलब, वर्बल जहां पर वर्बल की बात आए वहां पर याद रखिएगा ओरल होगा, मतलब मौखिक, मौखिक रूप से बातचीत होगी, आपका ओरल कम्युनिकेशन होगा। तो आपका आंसर क्या होगा, आपका फर्स्ट हो जाएगा कि sending a message in words including oral communication. जब वो क्या करेगा, मैसेज भेजेगा कुछ वर्ड्स के साथ, तो उसमें क्या होंगे, साउंड होंगे। साउंड कब होगा, जब आप मौखिक रूप से बात करेंगे, जब आप ओरल क्या करेंगे, कम्युनिकेशन करेंगे। तो यहाँ पर आपका क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। Verbal communication means sending a message in words including oral communication. Verbal होगा, वहां पर ओरल होगा, ओरल मीन्स आपका साउंड से बात कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, ये दोनों क्या कर रहे हैं, आपस में बातचीत कर रहे हैं, वर्ड्स का प्रयोग कर रहे हैं साउंड के माध्यम से, जिसे हम क्या कहते हैं, मौखिक अभिव्यक्ति कहते हैं, ओरल कम्युनिकेशन कहते हैं या मौखिक बातचीत कहते हैं। Which skill are receptive, आपने रिसेप्टिव स्किल पढ़ा होगा जिसमें हम चीजों को क्या कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं। राइटिंग एंड स्पीकिंग, बोलना और लिखना। क्या हम चीजों को इसमें रिसीव कर रहे हैं? नहीं, इसमें चीजें क्या हो रही हैं, प्रोड्यूस हो रही हैं, ठीक है, क्योंकि हम लिखते हैं तो कुछ नई चीजें उत्पन्न होती हैं, स्पीकिंग में भी हम बोलते हैं तो कुछ नया आता है। लेकिन लिसनिंग और स्पीकिंग रिसेप्टिव, लेकिन जब आप किसी की बातों को क्या करते हैं, सुनते हैं, एक मिनट, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है रिसेप्टिव। रिसेप्टिव मीन्स आप कब चीजें क्या करते हैं, रिसीव करते हैं। तो आप कब रिसीव करेंगे? जब आप क्या करेंगे, जब आप किसी की बातों को सुनेंगे। अभी आप मेरी बातों को सुन रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं, मैसेज को रिसीव कर रहे हैं। और जब आप पढ़ते हैं, ये देखिए, जब आप चीजों को सुनते हैं तो वहां पर आपका क्या होगा, आप चीजों को रिसीव कर रहे हैं, मैसेज को रिसीव कर रहे हैं, नॉलेज को रिसीव कर रहे हैं। और जब आप पढ़ाई करते हैं तो आप नॉलेज को भी क्या कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं। लेकिन इसी के अपोजिट जब आप लिखते हैं और बोलते हैं तो ऐसा होता है क्या? नहीं होता। यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, प्रोडक्टिव स्किल हो जाएगा। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, रिसेप्टिव और प्रोडक्टिव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, थर्टींथ क्वेश्चन देखिएगा, दिया हुआ है the following statements that are true about language is. ठीक है, हमें लैंग्वेज के बारे में क्या करना है, ट्रू जो स्टेटमेंट होगा वो बताना है। दिया हुआ है पहला आपका, all languages use essentially the same number of sound. क्या ऐसा सभी भाषा में होता है कि आपका जो नंबर ऑफ साउंड हो वो सेम हो? नहीं, ऐसा नहीं होता है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका, all native speakers of a language learn the basic rules of grammar in school. नहीं, ये भी बात गलत है, ऐसा नहीं होता है। While the different languages may use different phonemes, they all essentially share the same syntax. ये भी ऑप्शन आपका गलत है। तो आपका जो तीनों गलत है तो आंसर क्या हो जाएगा, डी। देखिए नॉन ऑफ the वो भी ना आंसर होते हैं। हम क्या होते हैं, कभी कभी उपरोक्त सभी में बिलीव करते हैं, लेकिन इनमें से कोई नहीं में बिलीव नहीं करते हैं। और यहाँ पर आंसर होगा आपका डी, क्योंकि तीनों लैंग्वेज के बारे में गलत है। लैंग्वेज क्या होता है? लैंग्वेज एक ऐसा मीडियम होता है जिसमें आप अपनी फीलिंग्स को, थॉट्स को क्या करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं। हर लैंग्वेज का अपना अलग साउंड होता है और क्या होते हैं, वर्ड्स अलग होते हैं, सेम नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पर उल्टा बोला है। इसे देख सकते हैं आप कि ये अलग अलग जगह के लोग हैं, ये लोग क्या कर रहे हैं, देखिए अलग अलग कंट्रीज भी कह सकते हैं, ये सब ना अलग अलग महाद्वीप हैं आपके, तो महाद्वीप में अलग अलग कंट्रीज हैं, वहाँ के लोगों का ये लैंग्वेज है, सबका लैंग्वेज अलग है, साउंड अलग है। भले ही आपका सिद्धांत एक हो, आप कह सकते हैं आपका लक्ष्य इनका सबका एक ही है कि अपने हम क्या कर रहे हैं, अपने एक्सप्रेस को, अपने आइडियाज को, अपने थॉट्स को, अपने फीलिंग्स को क्या कर रहे हैं, एक्सप्रेस कर रहे हैं। किसके माध्यम से? लैंग्वेज के माध्यम से। इन सब का लक्ष्य एक ही है, उद्देश्य एक ही है, लेकिन तरीका अलग अलग है, इसलिए ये सही होगा। बाकी जो आपका ये ऑप्शन दिया था ये तीनों गलत होंगे।
The following definition best describe language acquisition. देखिए लैंग्वेज एक्विजिशन और लैंग्वेज लर्निंग से क्वेश्चन बनते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। फर्स्ट ऑप्शन है आपका, देखिएगा फिर से, the process by which a society vernacular various. यहाँ बस मातृभाषा की बात हो रही है, ठीक है, तो स्थानीय भाषा, ठीक है, इसका मतलब क्या है, अपने समाज में एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें हम अपने समाज में स्थानीय भाषा का प्रयोग करें, ठीक है, एक प्रक्रिया। दूसरा ऑप्शन है the process by which linguistic is applied to society. जो भाषावाद है उसे क्या करना, ऐसी प्रक्रिया जिसमें भाषावाद को अप्लाइड टू सोसाइटी, अपने सोसाइटी पे लागू करना, ठीक है। ऐसा नहीं आप किसी पे फोर्सफुली इस तरह नहीं कर सकते हो जब वहां पर लैंग्वेज एक्विजिशन की बात है। वहां पर हर चीज क्या होता है, मन से होता है और नेचुरल वे पे होता है, बिना किसी दबाव के होता है। तीसरा है आपका the process by which the linguistic ability develops in a human. हाँ, ये आंसर सही है। क्यों? क्योंकि एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें जो आपका भाषावाद है वो क्या हो रही है, ऐसी योग्यता है जिसमें वो जो ह्यूमन है उनमें क्या हो रही है, डेवलप हो रही है, विकास हो रही है। विकास जो होता है आपका नेचुरल होता है। तो option number C is correct. इसको भी देख लेते हैं। The process by which the origin of language is develop, ये भी सही है, लेकिन हमें क्या करना है, बेस्ट ऑप्शन देखना है, जिसमें बेस्ट ऑप्शन हमारा क्या है, सी है। लैंग्वेज एक्विजिशन और लर्निंग से क्वेश्चन बनते हैं, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। टी एल एम भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इन सबको कवर करते चलिएगा। यहाँ पर इमेज पे ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब क्या है, यहाँ पर भाषा अर्जन की बात हो रही है। आपने वर्ड पढ़ा ना लैंग्वेज एक्विजिशन, ये क्या है आपका, लैंग्वेज एक्विजिशन आपका क्या है, भाषा अर्जन है। भाषा अर्जन कैसे होता है कि जैसे ही बच्चा जन्म लेता है ना, अपने जन्म से ही क्या करता है, वो भाषा को अर्जित करना प्रारंभ कर देता है, उनमें भाषा का विकास होने लगता है। और ये जो अर्जन की प्रक्रिया है ये वृद्धावस्था तक चलती रहती है। मतलब बच्चा क्या होता है, जैसे ही जन्म लेता है, इवन माता के गर्भ, अगर देखिए विकास की बात की जाए तो माता के गर्भ से उसका विकास शुरू हो जाता है, लेकिन लैंग्वेज डेवलपमेंट की बात की जाए तो जब बच्चा जन्म लेता है और धीरे धीरे क्या करता है, जब वो थोड़ा सा सक्रिय होने लगता है, जब चीजों को समझने लगता है, तो एक ऐसी अवस्था आती है जब उसकी प्रक्रिया, भाषा अर्जन की जो प्रक्रिया होती है वो प्रारंभ हो जाती है। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन है, the teaching of reading by associating characters of group of characters with sound is the method. कौन सा मेथड है? देखिए जहां पर साउंड की बात है, यहां पर साउंड दिया है, आंख बंद करके फोनिक लगा दीजिए, ठीक है।
ये देखिए, ये साउंड का सिंबल है आपका, तो ये संकेत है हमारे साउंड का। जहां पर साउंड की बात आए, आंख बंद करके फोनिंग, फोन से ही हो रहा है। फोन में क्या होता है आपका, आवाज आता है, ठीक है। तो फोन में जब आवाज आता है तो वो क्या कहलाता है आपका साउंड, और जहां पर साउंड होगा वहां पर फोनिक होगा। तो फोनिक और ये साउंड आपके क्या है, कनेक्टेड है। देखिए आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें लिखा हुआ है CALP stands for academic language proficiency. मतलब यहाँ पर ए एल पी का तो फुल फॉर्म दिया हुआ है, लेकिन आपसे क्या पूछ रहा है, सी का फुल फॉर्म पूछ रहा है। यहाँ पर सी का मतलब क्या है आपका, कॉग्निटिव है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका, सी होगा। ये आपका जो सी ए एल पी है ये आपका इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आ सकता है, तो इस पे ध्यान दीजिएगा। ये क्वेश्चन अगर आप लोग प्रैक्टिस कर लिए ना, अगर पचास क्वेश्चन आप अच्छे से टिक कर रहे हैं, समझ पा रहे हैं, तो इंग्लिश pedagogy को आप क्या करेंगे, इजीली सॉल्व कर पाएंगे। देखिए कॉग्निटिव, कॉग्निटिव मीन्स आपके संज्ञान की बात हो रही है, ठीक है। और जहां पर संज्ञानात्मक की बात हो, कॉग्निटिव की बात हो, वहां पर मेंटल डेवलपमेंट होगा। The study of words and their meaning is known as, जहां पर हम क्या कर रहे हैं, वर्ड्स का क्या कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, वहां पर क्या होगा, वहां पर आपका सिमेंटिक्स होगा, ठीक है। जहां पर हम वर्ड्स का स्टडी कर रहे हैं वहां पर आपका सिमेंटिक्स होगा। देखिए इसका आंसर तो सिमेंटिक्स होगा, ठीक है। सिमेंटिक्स में क्या होता है कि जब हम वर्ड्स का स्टडी करते हैं। सेकेंड ऑप्शन है आपका लिंग्विस्टिक। लिंग्विस्टिक में क्या होता है, लिंग्विस्टिक में आपका हम लैंग्वेज का स्टडी करते हैं। और तीसरा क्या है आपका फोनेटिक्स। इसमें क्या होता है, नाम से ही हो रहा है स्वर विज्ञान। इसमें जहां पर फोन या साउंड की बात आए यहाँ पर आपका ये होगा। सिंटेक्स में आप स्ट्रक्चर्स के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, और रूल्स होते हैं, तो आपका ये सब दिया हुआ है। आंसर आपका सिमेंटिक्स होगा क्योंकि यहाँ पर हम वर्ड का स्टडी कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the first generation learners are those who are coming first time to school to seek admission, learning Hindi for the first time, learning English for the first time, the first from their family to come school. इसका ऑप्शन क्या होगा, डी होगा, क्योंकि बच्चा क्या करता है, अपनी स्कूल आने से पहले क्या करता है, फैमिली से अपना फर्स्ट जो लैंग्वेज होता है उसको सीखता है, ठीक है। ये गलत बात है कि बच्चा स्कूल में ही सीखता है कि वो फर्स्ट टाइम हिंदी ही बोलता है या इंग्लिश ही सीखता है। बच्चा अपने इन्वायरमेंट से जो भी लैंग्वेज एक्वायर करेगा वो उसे समझ पाता है। ये फैमिली है, फैमिली में ही बच्चा क्या करता है, अपना फर्स्ट लैंग्वेज सीखता है। फैमिली जो भी वर्ड्स, जो भी सेंटेंस, जो भी लैंग्वेज यूज करते हैं, बच्चा उसे क्या करता है, एक्वायर करता है, अर्जित करता है या ग्रहण करता है।
Children can best learn a language when they having a good text book. नहीं, जरूरी है क्या कि अगर बच्चे को हम एक ठीक है अच्छे अच्छे बुक्स दे दे मोटे मोटे, क्या बच्चा सीख पाएगा लैंग्वेज? नहीं सीख पाएगा। तो ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, अगर बच्चा आ, बच्चा बोल रही हूँ, अगर टीचर एकदम फ्लूटली चीजों को बोल रहा है तो क्या आ, बच्चा सीख पाएगा? नहीं, ऐसा नहीं है। उसके लिए ना वो टीचर का टैलेंट है कि वो इस तरह से एकदम आ, बोल रहा है, एकदम स्पष्ट रूप से बोल रहा है, या यहाँ पर प्रोफिशिएंट लिखा है वर्ड, तो यहाँ पर बच्चा अगर टीचर इस तरह का बोल रहा है तो वो टीचर के लिए अच्छा है। जरूरी नहीं है कि टीचर के इस तरह के उससे बच्चा भी सीखे। दूसरा है आपका, देखिए यहाँ पर एक वर्ड लिखा है मोटिवेशन, ये बहुत ना पॉजिटिव वर्ड है। तो जहां पर बेस्ट लर्न की बात है वहां पर बच्चा क्या करता है, मोटिवेशन से चीजों को सीखता है। मोटिवेशन एक ऐसी चीज है, ये आप देख सकते हैं। देखिए अगर आप आपके अंदर मोटिवेशन है, अगर आप चीजों को एकदम कुछ करने की चाह है, ये मोटिवेशन है, तो आप क्या कर सकते हैं, लैंग्वेज तो क्या कोई भी चीजें सीख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या बात कर रहा है कि children can best learn a language, वो सबसे बेस्ट तरीके से किससे सीख सकता है, तो खुद के मोटिवेशन से सीखता है। ठीक है, तो यहाँ पर मोटिवेशन इसका सही आंसर होगा। ट्वेंटी नंबर का जो क्वेश्चन है आपका लिखा है, teachers can remediate the student with language learning difficulties by, कब होगा? देखिए अगर आपको स्टूडेंट्स का जो कठिनाई है उसे दूर करना है तो आप क्या करिए कि फोकसिंग ऑन इंडिविजुअल इंडिविजुअल आप लोग करें, उनके प्रोग्रेस पर ध्यान दें कि बच्चा का प्रोग्रेस हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्या उसमें कमी है, क्या उसका वीक पॉइंट है, क्या उसका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, इस पर आप फोकस करें और उन्हें क्या करें, इंस्ट्रक्शन दें। अगर वो गलतियां कर रहा है तो उन्हें प्यार से समझाएं, एक मित्रतापूर्वक व्यवहार रखकर। और दूसरी चीज, अगर वो क्या कर रहा है, सीख भी रहा है, तो उन्हें क्या करें, प्रोत्साहित करें। होता क्या है कि ज़्यादातर स्कूलों में बच्चों पर ध्यान नहीं दिया जाता है ना, टीचरों के पास इतना वक्त होता है, वो उसे अपना क्या समझते हैं, एकदम उन्हें लगता है कि वो टाइम वेस्टिंग है। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। टीचर का फर्ज है कि वो प्रत्येक बच्चे पर ध्यान दे, उनके प्रोग्रेस पर ध्यान दे। तो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर ए। ये टीचर है हमारी, थोड़ी खतरनाक दिख रही है, पर क्या कर रही है ये, एक हर पर्टिकुलर बच्चे पर ध्यान दे रही है कि बच्चे का कितना प्रोग्रेस हुआ है, बच्चे में क्या कमी है, ठीक है, और क्या उसमें मजबूत पॉइंट है, क्या बच्चा कर सकता है और क्या नहीं कर सकता है। अगर टीचर इस चीज को समझ जाए ना तो हर बच्चा क्या करेगा, बहुत जल्दी चीजों को समझेगा और सक्सेस भी अच्छा होगा।
Lesson plan is an example for, lesson plan किसका एग्जाम्पल है? ये आपका एक शॉर्ट टर्म प्लान है। देखिए इसमें क्या होता है, इसमें होता ये है, इधर ध्यान दीजिएगा, लेसन प्लान में आप क्या करते हैं, जो आप डेली पढ़ाने वाले रहते हैं कि आज मुझे क्या पढ़ाना है, इसके लिए मुझे क्या क्या टी एल एम लगेंगे। T L M means teaching learning material, पढ़ाने के लिए आपको जो मटेरियल लगेंगे उसे हम टी एल एम कहते हैं। तो आप एक शॉर्ट प्लान होता है कि क्या पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, कितने टाइम में पढ़ाना है। तो ये क्या होता है आपका, ये होता है आपका लेसन प्लान। तो लेसन प्लान जो होता है वो एक शॉर्ट टर्म का प्लान होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका थ्री होगा। नेक्स्ट uh, क्वेश्चन है, example of authentic material is. आपका जो न्यूज़पेपर है ना वो आपका ऑथेंटिक है, क्यों? क्योंकि इसमें आप चीजों को ऑब्जर्व कर रहे हैं, लाइव देख रहे हैं। लेकिन यहाँ पर ये बुक हो जाएगा, ठीक है, ये सब पढ़ने वाली बातें हैं। तो आप चीजों को अगर पढ़कर सीख रहे हैं तो ये आपका ऑथेंटिक नहीं होगा। लेकिन अगर नेचुरल वे पे आप बस ऐसे ही पलटा कर देख रहे हैं कि देखते हैं आज क्या है न्यूज में, आज क्या कुछ हुआ है, तो ये क्या है आपका एक ऑथेंटिक मटेरियल है। और क्या है आपका ऑथेंटिक मटेरियल? आपका टीवी है, आप न्यूज जो देखते हैं वो है आपका। और भी जो चीजें हैं, आप व्हाट्सएप वगैरह यूज करते हैं, आप ग्रुप में कन्वर्सेशन करते हैं, मेल से जो प्राप्त करते हैं, डिजिटल से जो चीजें देखते हैं, वो क्या है आपका ऑथेंटिक मटेरियल है, ठीक है। यहाँ पर दिया हुआ भी है रेडियो, मैप्स, साइन, ठीक है, ये सब क्या है आपके ऑथेंटिक मटेरियल है, इनको आप देख लीजिएगा। सॉन्ग्स, मूवी, मूवी से भी आप चीजों को क्या करते हैं, सीखते हैं। टीवी शो जो होता है आपका उससे आप देखते हैं। न्यूज जो होता है उससे आप जो भी हमारे आसपास चीजें हो रही हैं उनको क्या करते हैं, देखने का प्रयास करते हैं। आपका क्वेश्चन है, the material used by a teacher to make his teaching very effective is called. तो जो आपका जो टीचिंग होता है, जो सबसे रिच जो इन्वायरमेंट प्रदान करता है आपके टीचिंग के लिए, वो क्या होता है आपका टीचिंग लर्निंग मटेरियल होता है। क्योंकि टीचिंग लर्निंग मटेरियल ही डिसाइड करेगा कि आप चीजों को कितने बेहतर तरीके से सीख सकते हो, वो उस टॉपिक पे, उस सिचुएशन पे डिपेंड करेगा। ये क्या है आपका एक व्यक्ति है, तो आप क्या कर सकते हैं, अलग अलग तरह का टीचिंग मटेरियल यूज कर सकते हैं। ये आपके टीचिंग का बेस्ट कह सकते हैं मेथड है। चलिए आज इतना ही क्वेश्चन करते हैं, कल हम इसके बाद का क्वेश्चन करेंगे। आज के लिए इतना ही, thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.